बड़े बुजुर्गों के तीस नियम, ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें। नंबर एक, रात की बची हुई रोटी में फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है। बासी रोटी को सुबह दूध के साथ खाने से शरीर को कई तरह की बीमारियों से दूर रखा जा सकता है। नंबर दो, अगर ज़्यादा खाने की वजह से पेट खराब हो जाए तो अदरक चबाकर खा लो, बहुत आराम मिलता है। नंबर तीन, अगर आप मसूर की दाल का नियमित तौर पर सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर में कभी भी खून की कमी नहीं होने देता है, साथ ही शरीर की कमजोरी को भी दूर करता है। नंबर चार, राजमा में अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए जो लोग मांस नहीं खाते उनके लिए राजमा बेहतरीन उपाय है। नंबर पाँच, दूध में सौंफ डालकर पीने से चेहरे का रंग गोरा होता है और झुर्रियाँ नहीं पड़ती। नंबर छः, ठंडा दूध पीना पुरुषों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, जो शरीर की कमजोरी को भी दूर करता है। नंबर सात, सोने से पहले गुनगुना पानी पीने की आदत डालें, इससे आपके गुर्दे हमेशा साफ रहेंगे। नंबर आठ, सूजन वाली जगह पर पान के पत्ते रगड़ने से सूजन खत्म हो जाती है। नंबर नौ, नाश्ते में दो केले ज़रूर खाएं, इससे पूरे दिन आपके शरीर में एनर्जी बनी रहेगी और काम में भी मन लगेगा। नंबर दस, सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची खाने से सांस फूलने की समस्या नहीं होती। नंबर ग्यारह, घर से बाहर निकलते वक्त दही और चीनी खाने से शरीर को अधिक मात्रा में ग्लूकोज मिलता है, जिससे शरीर को तुरंत एनर्जी मिलती है। नंबर बारह, जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हों वो खाना खाने के बाद सौंफ खाया करें, इससे आपको आराम मिलेगा। नंबर तेरह, गुड़ खाने से खून साफ होता है। रोज़ खाना खाने के बाद गुड़ खाने से पेट ठंडा रहता है और गैस भी नहीं बनती। नंबर चौदह, दूध जलेबी खाने से शरीर का दर्द दूर होता है। इसके सेवन से सिर दर्द और कमर के खिंचाव को कम करने में भी मदद मिलती है। नंबर पंद्रह, शहद में कुछ बूंदें नींबू के रस की मिलाकर चेहरे पर लगाने से झुर्रियों की समस्या खत्म होती है और साथ ही चेहरे पर अच्छी चमक आती है। नंबर सोलह, चाय के अधिक सेवन से स्किन खराब होती है और नज़र भी कमज़ोर होती है। नंबर सत्रह, आँख में फुंसी होने पर लौंग घिस कर लगाने से फुंसी दब जाती है। नंबर अट्ठारह, खीरा जोड़ों के दर्द में लाभदायक होता है। खीरे का रस पीने से जोड़ों के दर्द और सूजन दोनों खत्म होती हैं। आधे खीरे के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से गठिया, घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द में फ़ायदा मिलता है। नंबर अठारह, एलोवेरा काटकर रोजाना चेहरे पर लगाने से एक हफ्ते में ही झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं और रंग भी साफ होता है। नंबर उन्नीस, मेहंदी में नारियल का तेल मिक्स करके लगाने से सिर के बाल लंबे और घने होते हैं। नंबर बीस, ज़्यादा मीठा खाने से बहरेपन की बीमारी हो सकती है।
नंबर 21, खजूर खून की कमी के रोगियों के लिए रामबाण औषधि का इलाज करता है, साथ ही शरीर के दर्द में भी राहत देता है। नंबर 22, यदि आपकी मेमोरी वीक है तो आपको भीगे हुए अखरोट का सेवन करना चाहिए, इससे आपका दिमाग भी तेज होता है। नंबर 23, लाल मिर्च के अधिक सेवन से आंखें और दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। नंबर 24, अगर पैरों में बहुत तेज दर्द होता है तो पैर के अंगूठे में सरसों के तेल से मालिश करें। नंबर 25, रात को सोने से पहले किशमिश का सेवन करने से आंखों में चमक आती है। नंबर 26, दूध में काला जीरा मिलाकर खाने से जख्म जल्दी भर जाता है। नंबर 27, खाना हमेशा चबा चबा कर खाना चाहिए ताकि आपके दांत को ज़्यादा और पेट को कम मेहनत करनी पड़े। नंबर 28, कुछ लोगों की आदत होती है कि वह खाना खाते समय टीवी देखते हैं, लेकिन खाना खाते समय टीवी देखने की आदत ना डालें, इससे स्वास्थ्य पर गलत असर पड़ता है। नंबर 29, कुछ लोगों को सुबह सुबह बिस्तर पर ही चाय या कॉफ़ी पीने की आदत होती है, इससे एसिडिटी और जलन की समस्या हो सकती है। नंबर 30, पूरे दिन में 10 से 12 गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए, इससे स्वस्थ रहने में काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।